आप सभी लोगों को मालूम होगा कि आपके जो पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव थे, इसके रिजल्ट आ चुके हैं। और आप समझ सकते हैं कि एक तरह से केंद्र सरकार को आप कह सकते हैं कि जिसकी केंद्र में सरकार है उसको तगड़ा झटका लगा हुआ है। और एक बात हमेशा याद रखिए कि इस झटके के अगर आप कहें कि mamta banerjee के जीतने के क्या कारण है और bjp यानी कि प्रधानमंत्री साहब के हारने के क्या कारण है, तो दो तीन कारण मेन रहे हैं। पहले आप लोग इसे रिजल्ट देख लीजिए, फिर ये आर्टिकल भी देख लेना। इस आर्टिकल में बहुत कुछ बताया गया है कि आप समझिए कि झूठे वादे हों, लालच हो, पैसे हो या ताकत हो, या आप देख सकते हैं कि धमकी हो, ये सब कुछ काम नहीं आया। जनता ने एक तरह से अब कह सकते हैं कि इन सबको नकार दिया, झूठे वादों को भी आप समझ सकते हैं कि नकार दिया। समझ रहे हैं आप लोग? तो एक बार आप देखिए कि कहाँ कहाँ थे। एक तो आप देखेंगे असम में थे, यहाँ ये असम है। उसके बाद आपने देखा होगा पश्चिम बंगाल में भी थे और पुडुचेरी में भी थे, तमिलनाडु और केरल, इन पांच राज्यों में थे। और आप सभी को मालूम होना चाहिए कि जो विधानसभा चुनाव होते हैं, जो आपके लोकसभा चुनाव होते हैं, राज्यसभा चुनाव होते हैं, विधान परिषद चुनाव होते हैं, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति चुनाव होते हैं, इन्हें करवाता है आपका जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, राष्ट्रीय स्तर पर जो आपका चुनाव आयोग है ना, वो करवाता है। और जो आपके स्थानीय चुनाव होते हैं वो करवाता है राज्य चुनाव आयोग। हर राज्य में आपको एक चुनाव आयोग भी देखने को मिलेगा। अगर हम बात करें देखिए असम की, यहाँ आप लोग मेन साइट है इसकी, भारत निर्वाचन आयोग, तो इसमें देख सकते हैं आप लोग की भाजपा को जीत मिली हुई है। ठीक है, अब किसे कितनी मिली हुई है आप लोग देखते रहिएगा इसे। और अगर उसके बाद हम लोग बात करें केरल की, तो यहाँ आप लोग देखेंगे केरल में जीत मिली हुई है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, ठीक है, पहले भी यही सत्ता में थी। और उसके बाद अगर हम बात करें आपकी पुडुचेरी, तो यहाँ देखिए bjp और उसके गठबंधन को एक तरह से जीत मिली हुई है। ठीक है, ये आप लोग याद रखिए, bjp और उसके गठबंधन। तमिलनाडु में अगर हम बात करें तो तमिलनाडु में आप देखेंगे कि जो डीएमके थी ना, उसे जीत मिली हुई है। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिए। सबसे जरूरी है आपका West Bengal, पश्चिम बंगाल। तो यहाँ आप देखेंगे कि देखिए तृणमूल कांग्रेस को जीत मिली हुई है और काफ़ी अच्छे से आप कह सकते हैं कि एक तरह से जीत मिली हुई है। उन्होंने पिछला रिकॉर्ड भी अपना बरकरार रखा है लगभग, और उनका वोट बैंक भी बढ़ा हुआ है। और याद रखिए bjp का भी वोट बैंक या सीटें बढ़ी हुई हैं।
अब क्यों बढ़ी हुई है? आप सभी लोगों को मालूम होना चाहिए कि जो लेफ्ट और कांग्रेस का वोट बैंक था, कहा जा रहा है कि वो bjp की तरफ शिफ्ट हुआ है, और ये आप देख भी सकते हैं एक तरह से, क्योंकि जो mamta banerjee का वोट बैंक है वो बड़ा है और सीटें भी लगभग उतनी ही रही हैं, उससे ज़्यादा भी रही हैं। समझ रहे हैं इसके मायने? यानी कि bjp ने अगर कब्जा किया है, अपनी ताकत बढ़ाई है, तो वो लेफ्ट और कांग्रेस के वोट बैंक को छीन कर एक तरह से अपनी ओर करके, और आप समझ सकते हैं कि mamta banerjee चुनाव हार गई हैं। तो मुझे नहीं लगता है कि इसके कोई मायने होंगे ज़्यादा, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि हर चुनावी सीट पर mamta banerjee के नाम पर ही वोट लड़ा जा, चुनाव लड़ा जा रहा था। समझ रहे हैं आप लोग? जिस तरह आपने देखा होगा कि 2019 का लोकसभा चुनाव देखिए, या आप 2014 में जाइए लोकसभा चुनाव, या 2017 का आप लोग उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव देखिए, narendra modi के नाम पर वोट पड़े हुए थे। अगर कोई भी, जिसे कोई नहीं जानता है, वो भी खड़ा हो गया अगर विधानसभा चुनाव में, तो वो भी चुनाव जीत गया था। तो यही एक तरह से आप कह सकते हैं कि mamta banerjee का हाल है कि वो अपनी सीट हार जाती हैं। इसके मुझे नहीं लगता है कि कुछ ज़्यादा मायने होंगे, वो मुख्यमंत्री बन जाएंगी। छः महीने बाद आप समझ सकते हैं कि कोई और सीट वो चॉइस कर लें, मतलब वहाँ से खाली करके खुद लड़ लेंगे, चुनाव जीत जाएंगे। इसमें एक परसेंट भी आप समझ सकते हैं कि मुझे नहीं लगता है कि mamta banerjee को इससे कोई नुकसान हुआ होगा। और अभी उन्होंने बयान भी दिया होगा, दिया था कि वो हारते तो हार जाएंगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन आपको एक बात ध्यान रखनी होगी कि bjp काफ़ी ताकत लगाई हुई थी, कई राज्यों के मुख्यमंत्री, केंद्रीय मंत्री, गृह मंत्री, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, पता नहीं कितने सांसद, कितने लोग। आपने देखा है श्री राम भी उसमें शामिल हो गए थे, जो आपके अरुण साहब थे, मिथुन चक्रवर्ती। लेकिन फिर भी कोई फर्क नहीं पड़ा हुआ है। मुझे लगता है अब जनता हकीकत में आप समझ सकते हैं कि ऐसा कहा जा रहा है, कहा जाता रहा भी है कि जो बाकी देश में कई सालों बाद लोग करते हैं वो पश्चिम बंगाल में पहले ही कर देते हैं। अब आप लोगों में से कई लोग लिख भी रहे हैं, कुछ लोग लिख रहे हैं कि वो mamta banerjee की जीत देश की हार है। तो मुझे समझ में नहीं आया क्या bjp का नाम आपने देश से रख दिया गया। मुझे लगता है कि एक काम करना चाहिए, क्योंकि जहां भी आप समझते हैं कि किसी और पार्टी की जीत होती है और bjp की हार होती है, वहां कह दिया जाता है कि देश हार गया। तो आप अपनी पार्टी का नाम देश ही कर लीजिए। और दूसरा, कांग्रेस वालों को, कांग्रेस वालों को अपनी पार्टी का नाम बदल के रख देना चाहिए जीरो, क्योंकि आज, आज आजकल आप देख रहे हैं अधिकतर वहाँ उनका बंटाधारी हो रहा है। ठीक है, और एक बात और याद रखिए कि इस बार ना तो चाणक्य की रणनीति काम आई और ना मोदी की भाषण काम आए। मुझे जहां तक लगता है कि दो चार पॉइंट आप समझ सकते हैं कि देखिए, हम झूठ बोलकर किसी को एक समय के लिए इम्प्रेस कर सकते हैं, अपने प्रभाव में ले सकते हैं, लेकिन अगर हमें समझिए कि अगर हमें बहुत दिनों तक सत्ता करना है उस पर, तो उसके दिल को जीतना होगा, उसके भरोसे को जीतना होगा। और झूठ बोलकर हो सकता है कि आप कुछ टाइम के लिए अपने काम में, जो भी आप काम कर रहे हैं उसमें सफल हो सकते हैं, लेकिन लंबी रेस का घोड़ा बनने के लिए, जीतने के लिए आपको सच बोलना ही होगा। आप समझ सकते हैं कि जब भी हमारे प्रधानमंत्री से आप वादा करते हैं, नौकरियों का हो या रोजगार कोई भी इस तरह का, तो लोग हंसते हैं, मजाक उड़ाते हैं, जोक्स समझते हैं। इसके मायने आप समझ सकते हैं कि अब भरोसा नहीं रहा। और अब आप में से कई लोग कहेंगे कि बाकी राज्य में चुनाव जीत रहे हैं, कहीं 2019 का क्यों जीते? तो एक बात हमेशा याद रखिए, अभी भी प्रधानमंत्री के बराबर कोई टक्कर देने वाला नहीं है। समझ रहे हैं? क्या आप प्रधानमंत्री राहुल गांधी को बनाओगे? कभी नहीं। और जब आप समझिए कि सब मतलब एक तरह से चोर हों, तो आप लोग चुनते हैं कम चोर को, सभी झूठे हों तो उसमें से हम आप चुनते हैं कम झूठे को, तो आप समझ सकते हैं। और दूसरा ये भी कहा जा रहा है कि जिस तरह से प्रधानमंत्री साहब ने शब्द उपयोग किए, ये भी पश्चिम बंगाल की जनता को पसंद नहीं आए। समझ में आया? और ये भी कहना गलत है बिल्कुल कि मुस्लिमों ने केवल वोट दिया इसलिए mamta banerjee जीत गई। देखिए, हिंदुओं का भी काफ़ी योगदान रहा है, ये बिल्कुल भी नहीं कह सकते हैं कि अकेले मुसलमानों के वोट से अगर कोई चुनाव जीत जाए, ठीक है, ये भी आपको याद रखना होगा। इसमें क्या कहा गया उसे देख लीजिए। जनादेश के मायने पश्चिम बंगाल, असम, तमिलनाडु, केरल और पुडुचेरी के चुनाव नतीजों ने साबित कर दिया है कि लालच, नौकरियों की, रोजगार की बात कर रहा हूं, और आप वैक्स फ्री वैक्सीन की बात कर लीजिए या फिर और भी परियोजनाओं की बात कर लीजिए जिसमें आपने देखा है कि कई तरह के लालच दिए गए। फिर उसके बाद आपने पैसे की भी आपने देखा है, फिर आपने देखा होगा झूठे वादों की भी बात हुई, ताकत सीबीआई हो फिर चाहे आपकी कोई भी एजेंसी हो, इसका भी काफ़ी दुरुपयोग किया गया है। और उसके बाद आप देख सकते हैं कि धमकाया भी गया, लेकिन सत्ता हासिल नहीं की जा सकती है। बाकी राज्यों में हो सकता है देखिए, लेकिन इस राज्य ने अभी काफ़ी एक तरह से आप कह सकते हैं कि साबित कर दिया। और एक बात और बताऊं आपको कि ऐस कहते हैं कि पश्चिम बंगाल में लोगों का हाल बुरा है, ऐसा कुछ नहीं है, ये आपके नेताओं की नज़रों से बुरा है। महिलाओं की स्थिति बाकी राज्यों से आप देख सकते हैं कि पश्चिम बंगाल में काफ़ी अच्छी बनी हुई है। उत्तर प्रदेश का हाल देख लीजिए आप लोग, आए दिन सुनते तो रहते हैं कि यहाँ बलात्कार हुआ, वहाँ उसकी हत्या कर दी गई है। तो यहाँ से तो आप कह सकते हैं कि काफ़ी अच्छे मायने हैं। आजकल पता है नेताओं के भाषण सुन के बड़ा हंसी आती है। आपने देखा होगा जब दिल्ली के विधानसभा चुनाव हो रहे थे तब नीतीश कुमार नीतीश कुमार जो आपके बिहार के मुख्यमंत्री साहब हैं, उन्होंने कहा है कि दिल्ली के स्कूलों की हालत देखिए और बिहार के स्कूलों की हालत देखिए, दिल्ली के स्कूलों से बेहतर है हमारे बिहार के स्कूल। और आप सभी जानते हैं कि दिल्ली के स्कूलों की हालत क्या बनी हुई है, कितना अच्छा रिजल्ट दे रहे हैं। अभी आपने देखा है कुछ समय पहले रिजल्ट भी आया हुआ था, तो प्राइवेट स्कूलों से बेहतर एक तरह से आप कह सकते हैं रिजल्ट दे रहे हैं सरकारी स्कूल। सरकारी स्कूलों में बेहतर हॉस्पिटल, बेहतर आप कह सकते हैं एक तरह से व्यवस्था भी है। और बिहार की स्थिति दुनिया जानती है, गरीबी में देख लीजिए, साक्षरता में देख लीजिए, महिलाओं की स्थिति में देख लीजिए, बेरोजगारी में देख लीजिए, हर तरह से आप समझ सकते हैं। तो ये कम से कम आप लोगों को तुलना करनी चाहिए। अब आप समझिए कि एक तरह से कहें कि हम लोग उत्तर प्रदेश छोड़ के हमारा कोई नेता जाए पश्चिम बंगाल और कहे कि महिलाओं की स्थिति हम सुधारेंगे, तो वहां की जनता ये तो ध्यान रखती है कि तुम्हारे उत्तर प्रदेश में क्या स्थिति बनी हुई है। समझ रहे हैं आप लोग? सत्ता में वही आ, आ पाएगा जिससे जनता चाहेगी। और आप समझ सकते हैं कि ममता एक तरह से जुड़ी हुई है आपके ये कि जनता से, वो जनता की नब्ज एक तरह से आप कह सकते हैं कि पकड़े हुए हैं। और मैं कह सकता हूं कि आप समझिए कि अगर bjp के कुछ नेता अगर रणनीति बनाते तो काफी हद तक सफलता पाई जा सकती थी, जिसमें आप देख सकते हैं कि राजनाथ सिंह भी, इन्होंने हवाई एक तरह से जमीनी हकीकत समझी ही नहीं। और अभी भी एक समझिए कि जिस राज्य में एक तरह से झूठे वादों से काम चलता हो वहीं जीता जा सकता है, वरना काम के नाम पर आप समझे कि जीतना बड़ा मुश्किल है इनके लिए। बिहार में आप समझ सकते हैं कि 18-19 लाख का वादा किया हुआ था रोजगार का, क्या हुआ? चुनाव जीत गए, चुनाव सरकारें बन गई, उसके बाद झेल भी रहे हैं आप लोग। फ्री वैक्सीन की बात हुई थी, क्या हुआ बिहार में? ऑक्सीजन के लिए किल्लत बनी हुई है। और सबसे बड़ी हंसी आती है किसी पर तो जनता पर। आप समझिए भर भर के वोट देने जा रहे हैं, मतलब मर रही जनता, इतने सारे लोग मारे जा रहे हैं, फिर भी हम लोग वोट देने जा रहे हैं। मैं तो इस समय यही कहूंगा कि कहीं भी चुनाव हो रहा है घर से ही मत निकलिए, क्योंकि स्थिति आप देख रहे हैं क्या बनी हुई है। अगर आपकी डेथ होती तो आपके परिवार को ही एक तरह से फर्क पड़ेगा, ना कि किसी और को। ये आप लोगों को जान लेना चाहिए बेहतर।
और हम नाक मुँह उठा के चल देते हैं, क्या फर्क पड़ता है। पश्चिम बंगाल में आप देखेंगे mamta banerjee तीसरी बार सरकार बनाएँगी। वैसे तो चुनाव चार राज्यों और केंद्र शासित राज्य प्रदेश में भी है, लेकिन आपने देखा होगा कि सबकी निगाहें बंगाल के नतीजों पर ही थी। और साल भर से आपने देखा है कि राज्य में जिस तरह से चुनावी तैयारी चल रही थी, उससे से इस राज्य की राजनीतिक अहमियत का पता चलता है। और आप देखिए कि एक तरफ पूरी सरकारें थीं और एक तरफ एकमात्र चेहरा था। किसी दूसरे ऐसे नेता का नाम बताइए आप लोग जो तृणमूल कांग्रेस की तरफ से चुनाव जिसके चेहरे पर लड़ा जा रहा हो, कोई भी एक ऐसा नाम बता दीजिए। मैं तो केवल mamta banerjee को जानता हूं, मेरा उनसे कोई मतलब, मैं सपोर्ट, देखिए अच्छा काम करेगा अच्छा बोल दूंगा, ठीक है। और याद रहे कि बंगाल की सत्ता हासिल करने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने सारे संसाधन झोंक डाले और हर हथकंडे अपना लिए थे, कोई ऐसा नहीं बचा हुआ था, लेकिन उस हिसाब के नतीजे नहीं आए और बंगाल की जनता ने कांग्रेस और वाम दलों को भी लगभग शून्य कर दिया है। अभी कई महिलाओं के मैं देख रहा था ट्विटर पर भी पश्चिम बंगाल, और कई देखिए वीडियोज में भी देख रहा था इंटरव्यूज, तो उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री ने जिस तरह से एक शब्द उपयोग किया, वो दीदी वो दीदी, ये हम लोगों को पसंद नहीं आया। और आप समझ सकते हैं कि महिलाओं का अधिकतर वोट mamta banerjee को ही पड़ा हुआ है। ये शब्द क्या है कि आप समझ सकते हैं कि मतलब एक छिछोरापन आता है इनसे। और उनके कई bjp के नेताओं ने कहा है कि साड़ी पहन के क्या पहन लेना चाहिए ऐसा, और पा, पाँव दिखाना चाहिए। तो देखिए इस तरह से जनता काफी समझदार है। आप देखिए इंदिरा गांधी को कितना घमंड था, राजीव गांधी की क्या हालत थी। जागती है, टाइम लगता है, समझ रहे हैं आप लोग, आंखें खुलती है। अब देखिए अंग्रेजों ने 200 साल तक राज किया, कभी तो आंखें खुली, किसी की तो आंखें खुली, उसके बाद चले गए। तो टाइम लगेगा किसके लिए भी, आप कह सकते हैं कि किसी के लिए ये नई कोई हमेशा स्थायी नहीं है उसके लिए राजनीति यहाँ। अब आप समझिए कि कभी दूसरा अगर bjp का कोई विकल्प मिल जाए तो कल bjp भी हट जाएगी। अभी फिलहाल विकल्प राष्ट्रीय स्तर पर तो नहीं है, राज्यों में आप देख सकते हैं, और आप देख सकिए, देखिए बेहतर देख सकते हैं आप लोग कि दिल्ली में जब जनता के पास विकल्प था और बेहतर था, इसलिए bjp ने सब कुछ झोंक दिया था, वहां भी कुछ नहीं उखाड़ पाई। पश्चिम बंगाल में देख लीजिए आप लोग, कई राज्यों में आप देख सकते हैं, और दक्षिण भारत में तो आप देख सकते हैं क्या स्थिति बनी हुई है, बेहतर जानते भी हैं आप लोग।
तो विकल्प मिलेगा तो आप समझ सकते हैं कि केंद्र सरकार से भी इनकी छुट्टी हो सकती है। जैसे आप देखेंगे कि कांग्रेस के समय विकल्प था जनता के पास, अभी जनता के पास कोई विकल्प नहीं है। वो प्रधानमंत्री को मानते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन प्रधानमंत्री का चेहरा मतलब टक्कर देने वाला जब भी कोई आ जाएगा ईमानदार, तो आप समझ सकते हैं कि उस दिन क्या होगा। किसके वोट किधर गए, या फिर आप देखें कि ध्रुवीकरण के गठित ने कैसे काम किया, इन सवालों में अब ज़्यादा उलझने की जरूरत भी नहीं है। और आप समझ सकते हैं कि देखिए हर जगह दंगा करवा के, नफरत फैला के आप चुनाव, आप वोट नहीं पा सकते हैं। जो लोग हकीकत जानते हैं वो आपको वोट नहीं देंगे। इन सवालों में अब ज़्यादा उलझने की जरूरत नहीं है क्योंकि काम खत्म हो चुका है। लेकिन अगर तीसरी बार जनता ने mamta banerjee को सत्ता सौंपी है तो निश्चित ही उसके ठोस कारण होंगे, ये आप लोग भी को भी जान लेना चाहिए। तृणमूल इस बार की जीत ने ममता के लिए राष्ट्रीय राजनीति के दरवाजे खोल दिए। और मैं तो कहता हूं यहाँ कि प्रधानमंत्री को बधाई देना चाहिए mamta banerjee को कि अगर bjp इतना मतलब सब कुछ ना करती तो mamta banerjee को कोई नहीं जानता, राष्ट्रीय स्तर पर ना आ पाती। अब तो मैं ये भी देख रहा हूं, देखिए आने वाले समय में क्या होगा ये तो कुछ कहा नहीं जा सकता है, लेकिन मुझे जहां तक लग रहा है, क्योंकि आपने देखा है कि पूरे देश के बाकी जो विपक्ष पार्टियां हैं उन्होंने mamta banerjee को बधाई दी हुई है, तो हो सकता है कि कल 2024 तक या उसके आगे एक विपक्ष का चेहरा उभर के आए प्रधानमंत्री के लिए। अब देखिए आने वाला वक्त ही ये बताएगा। भविष्य में विपक्ष का बड़ा चेहरा बन सकती है, इसमें दो राय नहीं है। और इस जीत का यह संदेश गया कि mamta banerjee के 10 साल के शासन को लेकर राज्य में कोई सत्ता विरोधी कारक नहीं रहा है। और कोई एक बात हमेशा याद रखिए, पहले तीन थे इनके, और अधिकतर आप कह सकते हैं कि इन्होंने तृणमूल कांग्रेस से ही मतलब जो नेता आए हुए हैं इनकी पार्टी में, कई बार आपने कहा है कि कई बार कहा जा रहा था कि bjp को बंगाल में अपना नाम बदल के तृणमूल कांग्रेस के हाईजेक मतलब रख लेना चाहिए, क्योंकि उनके ही लोगों को एक तरह से इसमें शिफ्ट किया गया था, वहां से निकलकर यहाँ आए हुए थे। इसे भी देखना चाहिए कि आम जनता, खासतौर से गरीब तबके ने ममता का सीधा जुड़ाव रहा है। उनकी छवि शानो सौगत वाली नहीं है। आप देखते भी होंगे, आप भली कहते रहते हैं, देखिए एक सच अलग होता है और झूठ अलग होता है। आप झूठ को अगर सौ बार कह देंगे तो वो सच नहीं बदलेगा कभी। अब आप कह दें कि हिंदुओं की स्थिति बुरी है, मैं देख रहा था कि कई लोग कह रहे हैं कि वो हिंदुओं को काटा जाता है, ऐसा होता है वैसा होता है। देखिए पश्चिम बंगाल आपके देश से अलग नहीं है।
मैंने हजारों लेख पढ़े हुए हैं। ऐसा मतलब आप नफरत जितनी भरी जाती है उस हिसाब से वहां कुछ है भी नहीं है, ठीक है। और ऐसा था तो आप समझिए कि एक बहुत बड़ी मुस्लिमों की प्रतिशत आप समझ सकते हैं कि ना के बराबर होंगे। चलिए मान लेता हूं कि बहुत से बहुत सत्तर अस्सी सीटें जीत जाती, लेकिन बाकी सीटें क्या हुई ये भी तो ध्यान रखना होगा। तो नफरत अब बंद होनी चाहिए भी, आप समझ सकते हैं इससे कुछ भी नहीं मिलने वाला है। और एक बात और हमेशा याद रखिए, धर्म के नाम पर कभी कोई देश आगे नहीं बढ़ पाया, कोई तरक्की नहीं कर पाया ना। आप व्यवस्था देख भी सकते हैं, स्वास्थ्य की व्यवस्था क्या बनी हुई है, लोग किस तरह से मर रहे हैं, लाशों के अंबार लगे हुए हैं। तो ये आप लोगों को देखना भी होगा। और इससे ज़्यादा सबसे ज़्यादा देखिए इस पर तरह की धर्म के नाम, भक्ति के नाम पर वोट देने वाले गरीब, मतलब आम हम ही आप लोग होते हैं। और सबसे ज़्यादा कोई आपदा आती है तो हम ही लोगों को एक तरह से भुगतना पड़ता है। कोई नेता आज आपकी मदद के लिए नहीं आ रहा है। आप समझ सकते हैं क्या स्थिति बनी हुई है। वे जमीन से जुड़ी और एक जुझारू नेता मानी जाती हैं और धरती से जुड़ी हुई और काफी सोच समझ के चाल चलती हैं। आप समझ सकते हैं कि अगर वो चाहती तो दो सीटों से चुनाव लड़ सकती थी, लेकिन उन्होंने एक ही सीट से लड़ा। उन्होंने चुन-, चुनौती को स्वीकार किया। और मैं फिर से बता रहा हूं कि अगर लोगों को लगता है कि उनकी हार जाने से कोई फर्क उनकी छवि पर आया, मैं एक परसेंट भी नहीं मानता हूं। क्योंकि बाकी अगर ऐसा होता कि दूसरा कोई नेता होता वहां, उसके नाम पर भी वोट ल-, चुनाव लड़ा जा रहा होता, तब कह सकते थे आपकी मतलब हाँ mamta banerjee की म-, छवि में कुछ खराबी आई हुई है, ठीक है। शहरों और गांव दोनों पर उनकी पकड़ भी है। उनकी चुनावी रणनीति पांच सितारा होटलों में नहीं बल्कि जमीनी हकीक हालात के बीच बनी दिखाई दी थी। और याद रखिए, पांच सितारा की बात की जा रही कि जब दिल्ली से नेता जाते थे तो बड़ी-बड़ी होटलों में रणनीति बनाया करते थे, उसी की बात की जा रही। चुनाव से पहले आप देखेंगे तृणमूल कांग्रेस के सांसद हों या फिर विधायक हों को भाजपा ने तो, तोड़ने का अभियान भी चलाया था और काफी कुछ तोड़े भी है, इसमें कोई दोहरा नहीं है। उसके निहितार्थ समझने में भी बंगाल की जनता को देर नहीं लगी। और जनता है प्रचार के दौरान mamta banerjee के लिए जिस तरह के शब्दों और व्यंग्य बाणों का इस्तेमाल होता रहा है, उससे राज्य की जनता ने बड़े अपमान के रूप में लिया है, जो मैंने पहले भी बोला है। और एक बात और याद रखिए, अगर वो अधिकारी शुभेंदु अधिकारी जीत गया और आप कहते हैं कि उसका वो गढ़ है, वो ममता को टकरा टक्कर दी है, तो ऐसा कुछ नहीं है। वहां कहते हैं कि सोलह सीटें हैं उसके उस क्षेत्र में, जिनमें से तीन किसने जीती हुई है? bjp ने, और तेरह आपकी कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस mamta banerjee के पास। तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि क्या स्थिति है। और गढ़ किसी का नहीं होता है। राहुल गांधी का भी गढ़ हुआ करता था अमेठी, क्या हुआ? बड़े बड़े नेता देखिए चुनाव आ गए, अटल बिहारी वाजपेयी, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, जनता देखिए कुछ भी कर सकती है, ठीक है। और उससे राज्य की जनता ने बड़े अपमान के रूप में लिया। और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने तो बंगाल में भाजपा की सत्ता आने पर एंटी रोमियो स्क्वाड बनाने तक की बात कह दी। अब हमारे अधिकार मिले हुए हैं संविधान में, आप देखते हैं। अब इस तरह की आप लोग शब्द उपयोग करेंगे, लोगों को पसंद ही नहीं आएंगे। आप काम के नाम की बात करिए, आप काम के नाम पर वोट देने की बात करिए, आप कहें एंटी रोमियो स्क्वाड या फिर आप कहें ऐसी बातें कहें जो मतलब लोगों को पसंद ही ना आए, क्या जरूरत है। संभव है कि इस बात से युवा मतदाता भी बिदके होंगे। भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार, कटमनी, अल्पसंख्यक और एनआरसी जैसे मुद्दे बिल्कुल नहीं चले यहाँ, ठीक है। और युवा मतदाता चलने का मतलब है कि अपनी लाइफ है, आप कैसे भी करें, आप उसमें दखलंदाजी कैसे कर सकते हैं। mamta banerjee का की चुनौतियां आप कहीं ज़्यादा बड़ी हैं और राज्य में उनके सामने विपक्ष के रूप में भाजपा हुई। इतना ही नहीं, दूसरे राज्यों की तरफ बंगाल में भी कोरोना से हालात बदतर हो रहे हैं। ऐसे में सरकार और विपक्ष के सारा जोर मिलकर महामारी से निपटने का पर होना चाहिए, ना कि राजनीति करने पर। वरना आप देख सकते हैं कि जिस तरह का टकराव दिल्ली सरकार और केंद्र सरकार में देखने को मिल रहा है, वैसी ही स्थिति आपको बंगाल में भी बनते देर नहीं लगेगी। और इससे सबसे ज़्यादा नुकसान होगा तो आम आदमी को, वोटर को, ठीक है। और देखा जाए देखा जाए तो विधानसभा चुनाव के नतीजे केंद्र में सत्तारूढ़ भाजपा के लिए बड़ी चुनौती बनकर उभरे हैं। असम के अलावा कहीं भाजपा को बड़ी कामयाबी नहीं मिली हुई है। और पुडुचेरी में वह गठबंधन कर सरकार बनाएगी। बंगाल में सौ का आंकड़ा भी नहीं भी नहीं छू पाया पाना बता रहा है। सिर्फ केंद्र की ताकत के बल पर क्षेत्रीय दलों को नहीं हराया जा सकता है। और आप लंबे समय तक प्रधानमंत्री के चेहरे पर चुनाव नहीं जीत सकते हैं। और मैं एक और याद रखिए, किसान आंदोलन को भी ताकत मिलेगी इससे, उनकी भी समस्याओं का हल होगा, क्योंकि आप समझ रहे हैं कि एक बहुत लंबे समय से एक तरह से किसान बैठे हुए हैं और किसानों का भी फैक्टर कुछ तो रहा होगा, मैं इतना तो मानता हूं, क्योंकि आपने देखा है कि बहुत समय भी हो चुका है और वो किस तरह से मतलब गए भी हैं, काफ़ी उन्होंने भी किया। अगले साल आप देखेंगे पंजाब हो, उत्तर प्रदेश हो, उत्तराखंड हो, यहाँ भी चुनाव होना है। और बंगाल के नतीजों ने पार्टी को तो झटका जो झटका दिया है वही एक सबक है। यह सबक हर हर जीत और जीतने और सरकार बनाने वाले दल के लिए भी है। और आप समझ सकते हैं कि अगर आप जनता से जुड़े हुए हैं तो आपको किसी ना तो आप समझ सकते हैं कि अंबानी टाटा से जुड़ने की ज़रूरत है और ना ही किसी वीआईपी व्यक्ति से जुड़ने की। आप दिल्ली का ले सकते हैं, दक्षिण भारत में ले सकते हैं, पश्चिम बंगाल से सबक ले सकते हैं। सब कुछ देखिए जनता ही होती है एक तरह से, जागती है, टाइम लगता है।
ठीक है, अब आप देख रहे हैं कि एक तरह से बहुत पहले हम लोग इंदिरा या कांग्रेस की बात कर लीजिए, कांग्रेस को हम लोग कितना देते रहते थे वोट, आंख बंद करके देते रहते थे। जब हमारी आंखें खुली तो हम लोगों ने bjp को देना शुरू किया। अब bjp को दे रहे हैं, आने वाले समय में क्या होगा वो तो समय ही बताएगा। ठीक, और अपने लोकल का हमेशा चेहरा देखा करिएगा, जो आपके समय हम हर समय आपके साथ खड़ा रहे। क्योंकि देखिए कोई भी हो, आपका प्रधानमंत्री आपके पास नहीं आ रहा है मदद के लिए। और अभी इस आपदा से अगर आप नहीं सीख सकते हैं तो मुझे लगता है कि हमसे आपसे बेवकूफ़ कोई नहीं हो सकता। इस परिस्थिति में आप समझ सकते हैं कि बहुत कुछ सिखाया इसने, आपके जो भी नेता थे उनकी औकात भी दिलाई। खैर छोड़िए, अब जो हुआ हो गया, अब आगे इन्हें सीख लेना चाहिए। मुझे लगता है एक तो झूठ बोलने से बाज आना चाहिए, क्योंकि जनता अब मतलब आप जो भी बोलते हैं, आप सच भी बोलते हैं तो उसे भी जनता झूठ ही समझ लेती है। तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना होगा। बाकी खुशियाँ जिस तरह से भी मना सकते हैं, टीएमसी वाले मना सकते हैं कि उन्हें जीत मिली हुई है, और bjp वाले मना सकते हैं कि एक तरह से उन्हें mamta banerjee की हार हुई, पर्सनल बात कर रहा हूँ, ठीक है, वो अपनी सीट से। और कांग्रेस वाले मना सकते हैं कि bjp की हार हुई, और अपना अपना देखते रहिए। लेकिन इन लोगों को सबको अपने गलेवान में झांक तो लेना चाहिए, अपनी रणनीतियों को देखना तो चाहिए, क्योंकि कांग्रेस का जो हाल हुआ है एक परिवार की वजह से हुआ है। कांग्रेस गांधी मतलब आप सोचिए राहुल गांधी और सोनिया गांधी की वजह से, वरना आप समझ सकते हैं कि, कि ऐसा नहीं है कांग्रेस में अच्छे लीडर नहीं है, कई bjp से भी अच्छे लीडर उसमें हैं, लेकिन उनकी चलती ही नहीं है। और यही हाल हो रहा है अब bjp का भी, कि आप समझ सकते हैं कि ऐसा नहीं कि bjp में रणनीतिकार नहीं है, लेकिन रणनीतिकारों को आप लोगों ने साइड हटा के आप लोग खुद मालिक बन गए। और एक बात हमेशा याद रखिए कि बाप हमेशा बाप हो सकता है, लेकिन बाप जो बोल रहा है, जो रणनीति बना रहा है, वो हमेशा ठीक हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं रहता है। तो ये भी याद रखना चाहिए। खैर लगे रहिए अपनी जो भी जिस तरह से भी अपनी भक्ति दिखाते रहें, लेकिन फिलहाल अपने परिवार का ख्याल रखें, क्योंकि कोई नहीं आ रहा है, और जिस परिवार का कोई मेंबर जाता है वही बेहतर उस दर्द को समझ सकता है। ठीक है।